आप अज्ञान के कारण, अविद्या से ग्रसित होने के कारण, जैसे शराबी आदमी नाली में गिरता है तो अपने को समझता है कि ब्रह्मानंद में मगन है, उसको लगता है अमृत के कुंड में वो केली कर रहा है, नाली में पड़ा है। उसे बात करके देखो तो बादशाह वाली बात करेगा। बस ठीक ऐसे ही मोह मदिरा पान किए हुए हम आकर्षित हो रहे हैं। कहाँ सुख है? धैर्यपूर्वक विचार करके देख लो। थोड़ी देर भगवत स्मृति में युक्त होकर के विचार करो, काम में कौन सा सुख है। मलिन मन होने के कारण, अविद्या ग्रसित होने के कारण आप इन मांसपेशियों को सुख का केंद्र समझ रहे हैं। थोड़ा विचार करके देख लीजिए, कहां सुख है, कौन सा सुख है, आप विचार कीजिए। विचार रहित होने के कारण, पशुता होने के कारण आपके द्वारा ऐसी चेष्टाएं हो रही, कहीं सुख नहीं। आप भजन कीजिए, खुद आपका मन।